फंक्शनल इलेक्ट्रिकल सर्किट को बनाने के लिए विभिन्न कंपोनेंट की ज़रूरत होती है। इन्हीं के कॉम्बिनेशन के बारे में हम बात करेंगे आज। इनके मुख्य रूप से दो प्रकार के कॉम्बिनेशन किए जाते हैं, एक होता है हमारा सीरीज कॉम्बिनेशन और एक होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन। श्रेणी क्रम संयोजन में धारा समान होती है और वोल्टेज का मान भिन्न भिन्न होता है। ये हमें ओम के नियम के अनुसार प्राप्त होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि resistance R one, R two, R three के अंदर जो है धारा समान है, करंट जो है हमारा समान है। फॉर एग्जांपल के लिए हम देखते हैं कि पाँच एम्पियर आर वन के अंदर, पाँच ही एम्पियर हमारे आर टू के अंदर और फाइव पाँच ही एम्पियर हमारे आर थ्री के अंदर यहाँ है। तो कुल मिला के करंट जो है सभी रेजिस्टेंस के अंदर कांस्टेंट होता है। अब हम बात करते हैं वोल्टेज की। तो वोल्टेज जो है हमारा टर्मिनल वोल्टेज बराबर R one voltage, R two voltage, R three voltage का जो टोटल होता है उसके बराबर होता है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए V R one plus V R two plus V R three बराबर टर्मिनल वोल्टेज। तो यहाँ को देख रहे हैं कि टोटल वोल्टेज ड्रॉप जो है वो टोटल वोल्टेज के बराबर होता है। मान लेते हैं कि आर वन हमारा पाँच वोल्ट है, आर टू हमारा चार वोल्ट है और आर थ्री हमारा थ्री वोल्ट है, तो टोटल वोल्टेज जो होगा वो बारह वोल्ट होगा, यानी कि टर्मिनल वोल्टेज बारह वोल्टेज है। सेकेंड नंबर हमारा होता है समांतर क्रम संयोजन। ये जस्ट आपका सीरीज का उल्टा होता है, यानी कि इसके अंदर हम देखेंगे कि वोल्टेज तो समान होते हैं तथा करंट जो होता है वो सभी टर्मिनल के अंदर, सभी ब्रांच के अंदर अलग-अलग होता है। अब हम मल्टीमीटर की सहायता से वोल्टेज चेक कर लेते हैं एक बार। इसके लिए आर वन के जो हमारे वोल्टेज है टोटल, उनको हमने कंटिन्यू टेस्ट की, बारह वोल्ट आ रहा है, सेकंड पे भी बारह वोल्ट आ रहा है और थर्ड पे भी बारह वोल्ट, यानी कि टर्मिनल वोल्टेज जो है बारह वोल्टेज है और वो ही R one, R two, R three पे भी दिखा रहा है। यानी कि वोल्टेज हमारे तीनों रेजिस्टेंस या कितने भी हो सकते हैं उन सब में समान होता है। यानी कि समांतर क्रम संयोजन के अंदर वोल्टेज जो होते हैं वोल्टेज टर्मिनल के समान होता है, बराबर होता है, लेकिन करंट जो है वो डिवाइड हो रहा है। डिवाइड कहाँ से हो रहा है? जंक्शन फर्स्ट से करंट डिवाइड हो गया, उसके बाद में जंक्शन टू से, और फिर वापस आके ज्वाइंट हो रहा है थ्री और फोर से। फॉर एग्जांपल के लिए जंक्शन फर्स्ट पे जो आपका टोटल करंट आ रहा है वो दस एम्पियर है, उसके बाद में जंक्शन वन से डिवाइड हुआ, दो एम्पियर नीचे की साइड आर वन की साइड गया, आठ एम्पियर टोटल रहा, आर टू ने थ्री एम्पियर लिया और आर थ्री ने फाइव एम्पियर लिया। इसी प्रकार से आप देख रहे हैं जंक्शन थ्री पे भी थ्री और पाँच आठ एम्पियर टोटल हो गया। यहाँ से आपका जो टोटल करंट जा रहा है वो आठ एम्पियर है और आगे जाके जंक्शन फोर पे दो एम्पियर और आगे, तो टोटल करंट जो है वो आपका दस एम्पियर पुनः हो गया है। इसी ही डायग्राम से हमें ये ज्ञात होता है कि किरचॉफ ने केसीएल, किरचॉफ करंट लॉ ने बताया गया है कि किसी भी नोड पे या जंक्शन पे आने वाला करंट जाने वाले करंट के बराबर होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं नोड जंक्शन फर्स्ट पे दस एम्पियर आ रहा है और आठ और दो जा रहे हैं, दोनों की जोड़ करेंगे जाने वाला करंट आने वाले करंट के बराबर है।
अब हम बात करने वाले हैं इन्हीं दोनों के combination को, यानी कि series Parallel Combination को। Series Parallel Combination के अंदर हम देखेंगे कि इन दोनों का समायोजन हो जाए तो हम किस प्रकार से किसी भी सर्किट को का सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि R one, R three, R two का series combination है। तो series का आपको पता ही है, टोटल रेजिस्टेंस जो होता है, यानी कि टर्मिनल रेजिस्टेंस, टोटल रेजिस्टेंस जो होता है वो इन तीनों के योग के बराबर होता है। यानी कि series में सीधा direct R one plus R two plus R three बराबर टोटल रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बीस और आपके तीस और दस, टोटल हो गए साठ ओम। तो टोटल रेजिस्टेंस कितना हुआ, साठ ओम। उसी प्रकार से यहाँ पर भी आर वन और आर टू दोनों पैरेलल में हैं, तो किसी भी दो Parallel Combination होते हैं तो उन दोनों का आपस में गुणा बटे दोनों का जोड़, यानी कि R one into R two बटा R one plus R two. तो यहाँ पर हमने एग्जाम्पल के रूप में लिए हैं पचास ओम और अस्सी ओम, दोनों का गुणा किया चार हज़ार ओम आगे, दोनों की टोटल किया एक सौ तीस ओम आगे। चार हज़ार ओम में एक सौ तीस ओम का भाग दिया तो तीस पॉइंट सात ओम आपका टोटल रेजिस्टेंस आ गया। अब आपके सामने एक series Parallel Combination आपके सामने दिया हुआ है। इसके अंदर हम आर वन जो आपका है दो सौ ओम है, आर टू आपका साठ ओम है, आर थ्री आपका पचास ओम है, आर फोर आपका अस्सी ओम है और आर फाइव आपका तीस ओम है। इसी प्रकार को हम इसको हल करेंगे। आर थ्री आर फाइव बराबर पचास ओम प्लस तीस ओम, टोटल हो गया आपका अस्सी ओम। तो अस्सी ओम और अस्सी ओम दोनों मिला के हम पैरेलल में हैं, इन दोनों का हम टोटल रेजिस्टेंस निकालेंगे। अभी हमने एक बात की थी कि दो समांतर जो रेजिस्टेंस होते हैं उनका टोटल रेजिस्टेंस निकालने के लिए दोनों का आपस में गुणा बटा दोनों का जोड़ कर देंगे तो हमारे सामने इसका हल आ जाएगा। उसी के अलावा यदि दो समान, एक समान मान के दो रेजिस्टेंस हैं तो उनका दोनों का हाफ हो जाएगा, यानी कि इसका डायरेक्ट चालीस ओम आएगा। लेकिन हम हल कर लेते हैं, दोनों का गुणा कर लिया तो अस्सी इंटू अस्सी सौ सौ हो गए और दोनों का जोड़ टोटल एक सौ साठ ओम हो गए। तो एक सौ साठ का ओम का सौ सौ में भाग दिया तो आपका टोटल रेजिस्टेंस जो है चालीस ओम आ गया। तो अब चालीस और साठ दोनों series में है तो इन्हीं की दोनों की हम जोड़ कर देंगे। जैसे आपको पहले से ही बता रखा है कि दोनों रेजिस्टेंस जो है R two plus R three four five जो रेजिस्टेंस है इन टोटल कर लेंगे तो हमारे पास सौ ओम हो जाएगा। इस प्रकार से दोनों का हमने जोड़ कर लिया तो R two plus R three four five total हो गया आपका सौ ओम। इसी प्रकार अब हमारे पास सर्किट जो है बहुत शॉर्ट हो गया है और आसानी से हम कर सकते हैं। जैसा कि आपने अभी पहले ही किया था कि समांतर क्रम के दो संयोजनों को हम आपस में दोनों का गुणा करके और दोनों का जोड़ करके आपस में भाग देंगे तो ये हमारे सामने इसका समीकरण हल हो जाएगा। तो सौ आपके सामने जो सेकंड रेजिस्टेंस है और फर्स्ट आपका दो सौ ओम का है, तो दो सौ ओम से गुणा कर लिया सौ ओम का और दोनों का तीन सौ का भाग दे दिया, तो आपके सामने जो है ये टोटल रेजिस्टेंस जो बीस हज़ार ओम के अंदर आप जैसे ही तीन सौ ओम का भाग देंगे तो double six point six seven ohm आपका टोटल रेजिस्टेंस आ जाएगा। इस प्रकार से हम एक series Parallel Combination के रेजिस्टेंस का पता करते हैं। आज का वीडियो हम यहीं कंप्लीट करते हैं।
और हमने बहुत सारे वीडियो आपके लिए बना रखे हैं वायरिंग के संबंधित, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट की रिपेयरिंग संबंधित, बहुत सारे एनिमेशन के साथ में थ्री डी में वीडियो बनाए हुए हैं। तो प्लीज़ आप उनको भी देखें और हमें कमेंट में बताएं कि आपको कैसे लगते हैं। और इतना आपने वीडियो पूरा देख ही लिया है तो SUBSCRIBE तो आपने चैनल को कर ही दिया होगा, नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करना। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, तो Like कर दीजिए, Comment में ज़रूर बताइए, किसी भी प्रकार के डाउट को हमें बताइए। नेक्स्ट वीडियो किस पे बनाना है इसके भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और हमारे और सारे वायरिंग के ट्यूटोरियल्स वीडियो नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाके ज़रूर देखें। धन्यवाद।